आज हम बात करेंगे एमसीबी के टाइप्स के बारे में और जो हमारे नॉर्मल घर होते हैं, डोमेस्टिक घरों में कौन सी टाइप की एमसीबी हमें लगाना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, Electrical Work LearnEasy में आप सबका स्वागत है। दोस्तों एमसीबी नॉर्मली पांच टाइप्स के होते हैं, वो होते हैं बी, सी, डी, के और जेड। ओके, ये पांच टाइप के एमसीबी हमें मार्केट से मिल जाएंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं B type mcb के। तो आप पिक्चर में देख सकते हैं ये B type mcb है, वह वहाँ पे लिखा हुआ है बी टेन। तो इसका मतलब क्या होता है, बी होता है टाइप और टेन होता है करंट रेटिंग। ओके, इसका मतलब है ये टेन एम्पेयर का एमसीबी है और इसका टाइप है बी। ओके, एमसीबी के जो टाइप्स होते हैं उससे ये पता चलता है कि कितना ओवरलोड होने पर एमसीबी ट्रिप करता है और उसके साथ साथ कितना टाइम लगता है इसको ट्रिप होने में। ओके, तो जो ये बी टाइप का एमसीबी होता है, अगर उसके रेटेड करंट से तीन से पाँच गुना ज़्यादा करंट फ्लो होने लगता है, यानी ओवरलोड हो जाता है, तो अब ये ट्रिप करता है। इसका मतलब है कि अगर ये एमसीबी 10 एम्पियर का है बी टाइप, तो अगर इसमें 30 एम्पियर करंट फ्लो होने लगता है तो ये एमसीबी ट्रिप हो जाता है। ओके, ये तो ट्रिप हो गया, लेकिन कितना टाइम लगता है ये B type mcb को ट्रिप होने में? इसको लगता है 0.04 सेकेंड से लेके 13 सेकेंड्स के अंदर ये ट्रिप हो जाता है, जब करंट इसके रेटेड करंट से तीन से पाँच गुना ज़्यादा फ्लो होने लगता है। ओके, अब दूसरा टाइप आता है सी टाइप। ओके, जो ये सी टाइप एमसीबी होता है, इसको ट्रिप होने के लिए उसका जो रेटेड करंट होता है उससे पाँच से लेके दस गुना तक अगर करंट फ्लो हो जाता है ज़्यादा तो ये ट्रिप हो जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर ये सी टाइप का 10 एम्पेयर का एमसीबी है, अगर 10 एम्पेयर करंट के जगह पर अगर 50 एम्पियर फ्लो होने लगता है तो ये ट्रिप हो जाता है। ओके, और इसको ट्रिप होने में, ये सी टाइप एमसीबी को ट्रिप होने में 0.04 सेकेंड से लेके 5 सेकेंड्स के अंदर ये ट्रिप हो जाता है। ये एमसीबी सी टाइप का एमसीबी कमर्शियली और इंडस्ट्रियली यूज किया जाता है, यानी जहां पर इंडक्टिव लोड का यूज ज्यादा किया जाता है। ओके, तीसरा आता है D type mcb, जो इसका ट्रिपिंग रेट है वो 10 से लेके 20 गुना तक होता है, यानी अगर 10 एम्पियर का D type mcb है तो इसको ट्रिप होने के लिए अगर उसका रेटेड करंट 10 एम्पियर है, जब उसमें ज़्यादा करंट फ्लो होके 100 एम्पियर हो जाता है, 100 एम्पियर से ज़्यादा फ्लो होने लगता है 10 एम्पियर की जगह पर, तभी वो ट्रिप करता है। ओके, और इसका जो ट्रिपिंग टाइम होता है D type mcb का, इसका ट्रिपिंग टाइम होता है 0.04 सेकेंड से लेके 3 सेकेंड्स के अंदर, यानी एकदम से बहुत ही जल्दी ये ट्रिप हो जाता है, बहुत ही सेंसिटिव होता है। और ये ज़्यादातर हाईली जहाँ पर बड़े बड़े मोटर्स होते, जनरेटर्स होते, वहाँ पर यूज़ किया जाता है, जो कि स्टार्ट करने पर अपने रेटेड करंट से पाँच से छः गुना ज़्यादा करंट खींच लेता है स्टार्टिंग के टाइम पर। तो ये D type MCB वहाँ पर यूज़ किया जाता है। ओके, और चौथा है K type MCB. जो एक K type MCB है, जब इस पे लोड आठ से लेके बारह गुना ज़्यादा पड़ जाता है, ये तभी ट्रिप करता है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर के टाइप का 10 एम्पियर का एमसीबी है, अगर 10 एम्पियर के जगह पर अगर 80 से लेके 120 एम्पियर के अंदर लोड फ्लो होने लगता है, ओवरलोड हो जाता है करंट, तभी ये ट्रिप करता है। ओके, और इस के टाइप एमसीबी को ट्रिप होने के लिए सिर्फ पॉइंट टू सेकेंड्स की ज़रूरत होता है, तो ये बहुत ही इंस्टेंटली ट्रिप हो जाता है। इसलिए ये बहुत बड़े-बड़े मशीनों के लिए यूज़ होता है ताकि कोई खतरा ना हो। ओके, जैसे कि एक्सरे मशीन हॉस्पिटल में यूज़ किया जाता है ये के टाइप एमसीबी, और वेल्डिंग मशीन जहाँ पे बड़े-बड़े वेल्डिंग और किया जाता है तो वहाँ पे ये K type MCB use किया जाता है। ओके, और लास्ट आता है Z type MCB. जो ये Z type MCB है बहुत ही सेंसिटिव होता है ये। ओके, और Z type MCB पर अगर दो से तीन गुना ज़्यादा ओवरलोड हो तो ये ट्रिप हो जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर 10 एम्पियर के एमसीबी है, जो Z type के एमसीबी है, अगर इस पे 10 एम्पियर की जगह पर अगर 20 एम्पियर फ्लो हो जाता है तो ये ट्रिप हो जाता है, बहुत जल्दी ट्रिप हो जाता है। और इसका ट्रिपिंग टाइम होता है 0.04 सेकेंड से लेके 5 सेकेंड के अंदर ये ट्रिप हो जाता है। और ये Z type MCB semiconductor devices के लिए ज़्यादातर यूज़ किया जाता है, इसलिए ये बहुत ही सेंसिटिव होता है, तुरंत ये ट्रिप हो जाता है। तो अभी मेन मुद्दे पर आता है कि घर में कौन सा टाइप का एमसीबी लगाना ठीक रहेगा। तो घर में B type MCB लगाना बहुत ही ठीक रहेगा, क्योंकि B type MCB में सिर्फ तीन गुना ज़्यादा करंट फ्लो होने पर ही ये ट्रिप हो जाता है। साथ ही साथ इसका जो ट्रिपिंग टाइम है वो भी बहुत सही है, तो घर के लिए B type MCB बहुत सही रहेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करना एकदम फ्री है। और फिर से बोलना चाहता हूँ, आप सबके प्यार और सपोर्ट के लिए दिल से आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। आप सबका दिन बहुत ही शुभ रहे।